एक धड़ी टमाटर खरीद लाए। टमाटर के भाव जो इतने गिर गए हैं, उनमें से मोटे टमाटर अलग कर लिए और छोटे-छोटे टमाटर निकाल के हमने सोचा आज इनका कुछ खास बनाते हैं। छोटे-छोटे टमाटर को बीच में से गूदा निकाल के खाली कर लिया और हाँ फ्रेंड्स, इस गूदे को डाल दीजिएगा किसी रसे वाली सब्जी में। कड़कती सर्दी में राजस्थान की ये डिश आपको बहुत पसंद आएगी। एक कुकर में हमने आलू भी उबलने के लिए रख दिए हैं। पीलर को गोल गोल घुमाकर गूदा बहुत आसानी से निकल जाता है। इसी तरह हम सारे टमाटर का गूदा निकाल लेंगे। और आलू भी उबल गए हैं। आलू में डालिए नमक, मिर्च और चाट मसाला, साथ में बारीक कटा हुआ धनिया और हरी मिर्च। मैश कर लीजिए, बन गया आलू का चटपटा मसाला। अब इन छोटे-छोटे टमाटर के बीच में भर दीजिए ठूस-ठूस के आलू। ये आलू भी ना बड़ी ज़बरदस्त चीज़ है, जिस चीज़ में डालो उसी को ये अच्छा बना देती है। हमारे टमाटर भी सारे भर गए हैं। बेसन में नमक मिर्च डालकर बैटर बना लीजिए। टमाटरों को बेसन में डिप करके डाल दीजिए गर्मा-गर्म तेल के अंदर। ये स्टफ्ड टमाटर के कोफ्ते इतने नायाब बनते हैं, अंदर से सॉफ्ट, जूसी और चटपटे और ऊपर से हो जाएंगे ये क्रिस्पी। बस घुमा घुमा के इनको क्रिस्पी बना लीजिए, है ना ज़बरदस्त चीज़। सर्दियों में तो ये माशाअल्लाह लगते हैं। और हाँ, अगर आपने पार्टी में बना लिए ना तो बस सब खाते रह जाएंगे। कोफ्ते हमारे बिल्कुल क्रिस्पी हो गए हैं, निकाल लीजिए बाहर और इन गर्मा-गर्म कोफ्तों पे बुरक दीजिए चाट मसाला, जिससे ये सुपर से भी ऊपर हो जाएंगे। देखिए क्या ज़बरदस्त बने हैं। And just enjoy it.